जय श्री राधे। आप अपनी कम्युनिटी के उत्सवों में जाते हैं, कोई विशेष हानि नहीं है। आप नाम में आए हैं, आप वहाँ जाते हैं, देखिए कितनी अच्छी बात है कि वहाँ भी नाम चलता रहता है, नाम चलेगा, चलता रहना चाहिए। और कम्युनिटी के उत्सवों में आप जाएं तो वहाँ उसी प्रकार जाएं जैसे इष्ट तो हो गया आपका कृष्ण नाम, जैसे एक पति का, एक पत्नी का पति हो गया नरेश जी। अब नरेश जी के कोई भाई हैं रमेश जी, तो क्या नरेश जी की पत्नी नरेश जी के भाई को सम्मान नहीं करेगी, गंदी नज़रों से देखेगी, अपमान करेगी, या बात नहीं करेगी? नहीं, ऐसा नहीं है। सृष्टि में जितने भी देवी देवता, जितने भी मत पंथ हैं, यहाँ तक कि कण कण में भगवान है। इस विषय में मैं पहले लगा चुका हूँ। मुझे लगता है कि आप केवल अपना प्रश्न का उत्तर सुनते हैं, दूसरे प्रश्नों के उत्तर नहीं सुनते हैं। बहुत स्पष्ट इसमें दिया है, कण कण में भगवान है। तो जो आपके कुल के देवता हैं उनमें भी कहीं ना कहीं आपके भगवान का ही अंश है। तो एक तो उनसे द्वेष नहीं करना है और ऊपरले मन से चले जाना है, व्यवहार निर्वाह कर लेना है, क्योंकि किसी समाज में आप हैं, जुड़े हुए हैं, उनमें इष्ट बुद्धि नहीं रखनी है बस। या बहुत ऊपर स्तर पर जाकर तो ये होता है कि सब में कृष्ण दिखाई देते हैं। वो शायद आपकी, मेरी तो अभी नहीं हो पाई है, शायद आपकी भी नहीं होगी, तभी ये प्रश्न उ, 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 उठा है। तो उसमें इष्ट बुद्धि नहीं रखनी है। बोले ये भी हमारे कृष्ण के ही सेवक हैं, ये भी सृष्टि के कोई कार्य करने वाले हैं, इनको प्रणाम है। मांगना कुछ भी है तो हम अपने कृष्ण से ही मांगेंगे। इष्ट हमारा कृष्ण है, पति हमारा कृष्ण है, ये देवर है, नंद है, बढ़ है, बुआ है, चाचा है, मामा है, भतीजा है, भांजा है, ये भी हमारे लिए प्रेम और सम्मान के पात्र हैं। द्वेष नहीं रखना है, हिंसा नहीं करनी है, अपमान नहीं करना है, लेकिन इष्ट कृष्ण नाम को, कृष्ण को ही रखना है तो इससे अनन्यता में बाधा नहीं होगी। अपिति अपितु यदि कृष्ण की तो उपासना करें और राम की ना करें और अरे हटो हटो, हम हम नहीं जानते, हम तो कृष्ण के उपासक हैं, तो ये एक प्रकार का अपमान है, ये एक प्रकार का अहंकार है। और यदि भक्ति भजन से संबंधित कोई देवता हो तो उनसे मांगे भी सही, तो हे प्रभु हाँ मैं आपके शरण में आया हूँ, देखो मैं तो अब भगवान नाम में लग गया हूँ, आपके पास शक्ति है और आप कुछ दे सकते हैं तो आप यही दे कि भगवान नाम में मेरी श्रद्धा हो, यदि आप दे सकते हैं तो दीजिए। और मेरा मानना है कि हर देव, हर हर व्यक्ति भगवान का ही दास है, भगवान का ही अंश है, वो अवश्य भगवान के लिए आप मांगेंगे तो वो दे सकता है, नहीं भी देगा तो बिगाड़ेगा कुछ नहीं, वो बिगाड़ेगा नहीं, वो आपको देगा ही देगा। और आप इस भाव को रखते हुए इष्ट कृष्ण नाम, इष्ट कृष्ण और बाकी सब हमारे इष्ट के ही प्रिय हैं, हमारे इष्ट के ही अंश हैं, हमारे इष्ट के ही सेवक हैं, हमारे इष्ट के ही जान पहचान वाले हैं, तो कोई हानि नहीं है। जाने में, आने में, प्रणाम करने में, अटेंड करने में, सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने में कोई हानि नहीं है। लेकिन उनके प्रति ये ध्यान रखना कि कभी इष्ट बुद्धि ना हो जाए, इष्ट एक ही रहेगा तो अनन्यता की रक्षा होती रहेगी। जय श्री राधे, जय निताई।
बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। हरि बोल हरि बोल हरि बोल।